नमस्ते, मैं kumar utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं शुरू करने जा रहा हूँ दिल्ली सल्तनत में अनेक खिज्र खां। दिल्ली सल्तनत में आपको बता देते हैं खिज्र खां नाम से कई व्यक्ति हुए हैं और वह व्यक्ति बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति रहे हैं। इसलिए विशेष करके जितने भी pcs एग्ज़ाम है उसमें आजकल और upsc में ऑप्शन देता है एक, दो, तीन, चार, पाँच, इसमें से रहेंगे तो रहेंगे या नहीं तो नन ऑफ दीज. और ये भी रहता है upsc में कि एक दो मिला करके या एक दो तीन मिला करके रहेगा, ए बी सी डी करके रहेंगे। तो इसमें आपको सभी के प्रश्नों को सही ढंग से जानना पड़ेगा। केवल एक व्यक्ति को अगर जान गए हैं तो आपका काम नहीं चलेगा अब। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, ऐसे कंफ्यूजन वाले प्रश्नों को मैं आपको बराबर बना रहा हूं वीडियो और आप उससे हेल्प लेंगे। आइए, दिल्ली सल्तनत में अनेक खिज्र खां, many Khizr Khan in Delhi Sultanate. Khizr Khan जो हैं आपको अलाउद्दीन खिलजी के चार पुत्र थे, जिसमें सबसे बड़े खिज्र खां थे। उनकी पत्नी देवल रानी थी, देवल देवी थी और यह गुजरात के बघेल राजा कर्णदेव की बेटी थी। वैसे गुजरात के बघेल राजा कर्णदेव की पत्नी कमला देवी थी। आपको बता देते हैं कि 1299 में 1299 ईस्वी में उलूग खां और नुसरत खां की अधीनता में अनहिलवार राजधानी उनकी जो थी गुजरात के बघेल राजा कर्णदेव को घेर लिया गया और उनकी पत्नी रानी कमला देवी को दिल्ली भेज दिया गया, जहां अलाउद्दीन ने उसे शादी कर लिया। जबकि अलाउद्दीन की शादी पहले भी हुई थी और जलालुद्दीन खिलजी जो थे वह उनके ससुर थे और चाचा भी थे। तो यह जो है, लेकिन इसके बावजूद भी यह फिर से शादी कर लिए कमला देवी। मैं आपको बता दे रहा हूं कि राजा कर्णदेव अपनी पुत्री देवल देवी को लेकर के भागने में सफल हो गए और वह चाहते थे कि देवगिरी के राजा रामचंद्र के शरण में वह पहुंचने ही वाले थे कि रास्ते में उनको क्या हुआ कि आपको मार्ग में, रास्ते में या मार्ग कहिए, उसमें आपको अलाउद्दीन खिलजी के आदमी जो हैं उनको पकड़ लिया, क्योंकि वह जो है आपको और उनको उनकी बेटी को भेज दिया गया, दिल्ली भेज दिया गया। अलाउद्दीन खिलजी उनको क्या किया, देवल देवी को अपने बेटे, सबसे बड़े बेटे खिज्र खां की शादी देवल देवी से कर दिए। 1314 ईस्वी में 1314 ईस्वी में वृद्ध सुल्तान अलाउद्दीन की बीमारी का समाचार प्राप्त कर आपको काफी लोग परेशान हो गए। और उसमें आपको बता देते हैं कि मल्लिक काफूर ने, मल्लिक काफूर वहां पर आए, उनको बुलाया गया था और उनके बेटे के और पत्नी के बीच में कंफ्यूजन डाल करके, मिसअंडरस्टैंडिंग डाल कर करके उनको अपने भरोसे में ले लिए और वह जो है उनको मार दिए। और वह जो है सो उनके सबसे छोटे बेटे जो बहुत कम उम्र के थे, उनको आपको सबसे चौथे बेटे, सबसे छोटे बेटे सियाबुद्दीन सियाबुद्दीन उमर को सुल्तान मल्लिक काफूर बनवा दिए और वह जो है अपने संरक्षक बन गए। और इनकी माता जो है से शादी कर लिए, जो आपको रामचंद्र देव की बेटी थी। तो मैं आपको यह कहना चाह रहा हूं कि ये सभी योजना जो था मल्लिक काफूर का था। अब यह क्या हुआ, खिज्र खां और सादी खां को जिन्हें यह गिरफ्तार कर लिए और उस उनकी आंखें ग्वालियर के किले में निकालकर अंधा बना दिया और बाद में मरवा दिया। अलाउद्दीन खिलजी के तीसरे जो पुत्र थे मुबारक खान, उनको भी गिरफ्तार करके जेल में डाल दिए और उनको भी आंखें फोड़ने के लिए भेजा। लेकिन संजोग से क्या हुआ कि सैनिक को उन्होंने कहा कि जो तुमको भेजा है उससे हम कई गुना ज्यादा तुमको हम पैसे देंगे, क्योंकि हम सुल्तान बनेंगे और हमारा अधिकार है, तो तुम जिस जो भेजा है उसको मार दो। या जा करके आपको मल्लिक काफूर के पास ये आदमी सब गया, कहे कि हम तो मार दिए हैं, लाइए पैसा। तो वो कहे कि ठीक है हम देंगे ना। इसमें वह गुस्सा गया और गुस्सा के मल्लिक काफूर को मार दिया। और उसके बाद से जो है या जो है आपको मुबारक खान जो इनका तीसरा बेटा था वह गद्दी पर बैठा। तो देवल देवी और अपने बड़े भाई की जो पत्नी देवल देवी थी उससे वह शादी कर ली। तो देवल देवी की बहुत बड़ी परेशानी ये थी कि खिज्र खां की पत्नी बनी, फिर कुतुबुद्दीन मुबारक जो तीसरे बेटे थे जो गद्दी पर बैठे वह जो है उनकी पत्नी बनी। फिर कुतुबुद्दीन मुबारक के मित्र और सलाहकार और वरीय अधिकारी जो थे नासरुद्दीन खुसरव, जिसको खुसरो भी कहा जाता था, गुजरात के थे और वह हिंदू से अभी मुसलमान बने थे। तो यह जो है उन वह जो है अपने गुड फेथ में लेकर के उनको जो है मुबारक को बहुत ही नज़दीकी रिश्ता कायम कर लिया और वह जा कर के एक दिन कहे कि आप जो हैं सुल्तान, आप हम जब कभी भी आए दो चार सौ घोड़े के साथ आए तो हमको रोका नहीं जाए। तो महल में संजोग से रात में वह पहुंचते हैं और वह गार्ड सबसे लड़ाई करने लगते हैं। इसी बीच में क्या होता है कि नासरुद्दीन खुसरो, जिसको खुसरब भी कहा जाता है, वह ऊपर चले जाते हैं जहां पर मुबारक रहते हैं। आ, वह जो रनिवास से निकल करके देखने आते हैं तो बोला कि क्या हो रहा है खुसरो, बहुत हल्ला गुल्ला हो रहा है। तो कहे कि नहीं, घोड़ा खुल गया है, उसी के कंट्रोल करने में सिपाही और सैनिक लोग लगे हुए हैं। तब तक वह मुड़ करके अपने रनिवास में जाने लगे तो वह जो है जाहिरा नामक आदमी को कहे कि इसको मार दो, और वह अपने उसके बाल पकड़ लिया और वह ये जो है जाहिरा उनको मार दिया। और वह जो है कुतुबुद्दीन या जो है नासरीन खुसरव जो है, क्योंकि देवल देवी भी गुजरात की थी और उससे शादी कर लेते हैं। तो देवल देवी की तीन शादी होती है जो खिज्र खां की पत्नी होती है। अब आपको बता देते हैं खिज्र खां पर किताब भी लिखी गई और वह महान विद्वान जो थे अमीर खुसरो, वह एक्चुअली जन्म उनका एटा के पटियाला गांव में बारह सौ तिरपन ईस्वी में 1253 में हुआ था और वह कई सुल्तान के अधीन रह करके काम किए थे। इन्हें तूती ए हिंद, भारत का तोता की उपाधि दी गई थी। इन्होंने फारसी कविता का भारतीकरण प्रारंभ किया, कई वाद्य यंत्रों का भी खोज किया और देवल रानी पर उन्होंने पुस्तक भी लिखे। तो मैं यह कहना चाह रहा हूँ, ये खिज्र खां अलाउद्दीन के प्रथम पुत्र की कहानी थी जो भले सुल्तान नहीं बन पाए लेकिन काफी प्रसिद्धि हासिल की है। और यह जो है और देवल देवी इनकी पत्नी जो है आपको दो दो, दो सुल्तान जो इनके तीसरे भाई थे मुबारक खान और खुसरव भी सुल्तान बने थे, तो ये इन सब के पत्नी भी रही। तो ये कई दृष्टिकोण से यह जो है सो आपको बहुत प्रसिद्ध रहे हैं। अब मैं एक खिज्र खान जो सैयद वंश के संस्थापक थे, उनका पिता का नाम नासर नासरुल मुल्क मर्दान दौलत था। वह जो थे उनके वह उसके दत्तक पुत्र मलिक सुलेमान का पुत्र था। सल्तनत काल में शासन करने वाले एकमात्र शिया वंश थे। आपको बता देते हैं खिज्र खां जो सैयद वंश के संस्थापक थे, वह आपको जितने भी दिल्ली सल्तनत के सुल्तान हुए हैं सब के सब सुन्नी थे और यह शिया थे।
दौलत खान लोदी ने अब जब स्थिति गंभीर देखा और वह कमजोर देखा तो आत्मसमर्पण कर दिया खिज्र खान के सामने और खिज्र खान उसको दिल्ली पर अधिकार करके सुल्तान बन गया। क्योंकि उसी समय तैमूर लंग जो है आक्रमण किए थे और काफी लोगों को मार काट मचाए थे और इनको जो है यह इसमें मदद किए थे। खिज्र खान ने तैमूर लंग तैमूर लंग को बहुत मदद किए थे, इसलिए तैमूर लंग जाने से पहले आ, अपना अधिकारी बना करके मीन्स दिल्ली के सुल्तान बना के चले गए। और उन्होंने आ, क्या किया कि रैयत ए आला मीन्स वह जो है अपने आप को कभी भी सुल्तान नहीं घोषित किए, बल्कि रैयत के रूप में वह अपने आप को माने। मीन्स मालिक समझिए कि आपको जो थे वह आपको कौन थे, तैमूर लंग थे। तो तैमूर लंग के यह अपने को रैयत आला कहते थे, मीन्स आला वो हो गए, बड़े अधिकारी हो गए, मालिक वो हो गए। और रैयत मीन्स जैसे आज भी बटाईदार करने वाले को रैयत कहा जाता है, तो रैयत ये हो गए मीन्स उसके अधीन करने वाले। इसलिए वह सिक्का पर भी तुगलक सुल्तानों का ही नाम उत्कीर्ण करवाया और खुतबा भी पढ़ा तो तैमूर लंग के नाम से पढ़ा। मैं आपको बता दे रहा हूं, या जो है तैमूर के पुत्र उत्तराधिकारी शाहरुख के प्रतिनिधि के रूप में शासन करने का दिखावा भी करते रहे, लेकिन इसी बीच में 20 मई 1421 को 1421 ईस्वी को उनकी मृत्यु हो गई। मैं आपको बता रहा हूं इसके बारे में अगर आप बहुत ही विस्तार में और स्रोत की बात करते हैं तो भारत का इतिहास एल श्रीवास्तव की बहुत अच्छी पुस्तक है जिसमें बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएंगे। गूगल तो महासमुद्र है ज्ञान का, उससे बहुत सारी चीज आप जानकारी ले सकते हैं। और ये History Of India Eliot और डॉसन की बहुत अच्छी किताब है। History Of Afghan Dorn की बहुत अच्छी किताब है, उसे भी आप विस्तृत अध्ययन हेतु ले सकते हैं, पठनीय है, संग्रहणीय है ये सब पुस्तक। ये हिस्ट्री ऑफ करुणा तुर्क इन इंडिया ईश्वरी प्रसाद जी की भी पुस्तक बहुत अच्छी है। तो आज मैं इतना ही रहने दे रहा हूँ। जय हिंद।